हे हेलो वन, मैं हूं आपका अपना भाई Samjha Do Bhaiya और आज की crypto news and bitcoin analysis शुरू करते हैं। दोस्तों कल वीडियो नहीं आया था, टेलीग्राम पर आपको इन्फॉर्म कर ही दिया था कि मार्केट में अभी कुछ ऐसा खास है नहीं, ना ही कोई बड़ी अपडेट आई है सिवाय जो मॉर्निंग में आपको सडन डंप एंड पंप देखने को मिला था उसके अलावा। आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि bitcoin का अभी क्या हो सकता है, क्या यहां से सडन डंप आने वाला है या फिर एक पंप के बाद में सडन डंप आएगा। साथ ही मार्केट में कुछ अपडेट्स भी आई है, उनको देखेंगे। तो सीधा वीडियो को शुरू कर लेते हैं। ओवरऑल मार्केट का हाल आप देख ही सकते हो कि लगभग सभी के सभी कॉइन्स में थोड़ी बहुत तो आपको उठापटक देखने को मिल रही है। कुछ कॉइन्स में आपको दो से तीन परसेंट का पंप तो कुछ कॉइन्स में चार से पांच परसेंट का डंप देखने को मिल रहा है। अगर bitcoin की बात करें तो यहां पर आप देख सकते हो कि bitcoin ये जो ट्रेंड लाइन थी मैंने अपने सेकंड चैनल पर वीडियो के अंदर ही बनाई थी और ये वाला सपोर्ट आपको याद हो, मैंने बताया था आपको परसों के वीडियो में लाई भी कि भैया यहां पर एक करंट हमारा इमीडिएट सपोर्ट बनेगा, जहां पर जो सडन डंप आया था उसके बाद में बीटीसी ने यहां पर एक सपोर्ट लिया। अभी की सिचुएशन क्या हो रही है देखो, मैं आपको पहले तो वॉल्यूम दिखाता हूं, ठीक है। वॉल्यूम इतनी है नहीं मार्केट में, इतनी क्या बिल्कुल ही कम है मार्केट में। यहां पर अगर आप आरएसआई को देखोगे तो आरएसआई भी लगभग थोड़ा सपोर्ट लेती हुई दिख रही है एमए पर, लेकिन यहां पर मुझे जो लग रहा है ना सिचुएशन, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। वैसे टेलीग्राम पर मैंने अपनी प्रेडिक्शन आपके साथ शेयर कर दी है, ठीक है। और हाँ भैया, अब तक टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो मस्ट टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, बिकॉज मार्केट से अगर कोई ब्रेकिंग अपडेट आती है, इमरजेंसी अपडेट आती है, या फिर कब आपको बीटीसी को शॉर्ट एंड लॉन्ग करना है, मेरी प्रेडिक्शन, ये सब कुछ चीजें आपको बिल्कुल free of cost super fast तरीके से मैं अपने टेलीग्राम पर शेयर करता रहता हूं। तो जितने भी बिगनर्स है मस्ट ये ध्यान रखना, और जितने भी प्रो ट्रेडर्स है उनको बोल रहा हूं कि भैया टेलीग्राम को प्लीज ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और इट्स नॉट अ कॉल, मैं इसलिए कॉल इसको नहीं बोलता हूं क्योंकि काफी लोग क्या होते हैं फिर निर्भर हो जाते हैं किसी दूसरे के ऊपर। भैया देखो, अगर आपको ट्रेडर बनना है ना तो ये बात गांठ बांध के रख लो कि गलतियां करो, नुकसान उठाओ और फिर उससे जो आपने सीखा उसको दोबारा दोहराने से बचो, ठीक है। जब तक आप खुद का टीए नहीं करोगे तब तक आप एक अच्छे ट्रेडर नहीं बन पाओगे। तो ये चीज ध्यान रखो, खुद की टीए करो, टूटी फूटी जैसे भी है करो, जैसा आपको एनालिसिस करना आता है वैसा करो। अगर आप लॉस से बचना चाहते हो तो छोटे छोटे ट्रेड लो, हाँ जैसे मान लो दस डॉलर पांच डॉलर जो भी आप सहन कर सकते हो, तो उसके अकॉर्डिंग अपना टीए करना भैया जरूरी होता है। हम सिर्फ एक आइडिया के लिए होते हैं कि हाँ ये भाई क्या बोल रहा है इसकी भी थोड़ी सी सुन ले, ओके, इस तरीके से। तो यहां पर देखो मुझे क्या लगता है कि अगर मार्केट में एक सडन पंप भी आ जाता है, जो कि थोड़ा बहुत आता हुआ हमें दिख रहा है, ठीक है, तो ये जो कि एक हमारा अच्छा खासा रेजिस्टेंस था, मैंने ये परसों की इसको मैं रेड कलर कर देता हूं जिससे कि थोड़ा अच्छा लगे, ठीक है। तो ये वाला हमारा क्या होगा रेजिस्टेंस लेवल जो कि है उन्नीस हज़ार आठ सौ के आसपास का। तो यहां पर जैसे ही बीटीसी आए तो वहां पर फाइव एक्स या फिर टेन एक्स के साथ में लेवरेज लेके आप शॉर्ट कर सकते हो, ठीक है। और बाकी डी से करना है तो यहां पर twenty thousand four hundred and seventy या फिर फिफ्टी के आसपास कर सकते हो, ठीक है। तो मुझे जो लगता है वो मैंने आपके साथ शेयर करा। इसके अलावा इनफ्लो का डेटा थोड़ा बहुत आया है मॉर्निंग में, देख सकते हो पंद्रह सौ ये रहा, इसके अलावा दो हज़ार ये रहा, तो लगभग साढ़े तीन हज़ार के आसपास bitcoin आए हैं एक्सचेंजों के ऊपर। तो यहां से अगर इसका डंप हमें देखने को मिलता है तो अगेन हम इस सपोर्ट के आसपास पहले एक इमीडिएट सपोर्ट पाएंगे, ठीक है। तो ये ध्यान रखना कि आज यूएस मार्केट की छुट्टी है, तो यूएस की जो वेल्स होंगी, यूएस की जो शार्क्स होगी वो एंजॉय कर रही होगी, तो इसकी वजह से मार्केट में इतनी वॉल्यूम नहीं होगी। और यूएस मार्केट की जो इंडेक्स हैं S and P five hundred, Nasdaq वगैरह, वो भी आज आपको देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। तो इसकी वजह से इतना कुछ एक्सपेक्टेशन नहीं है। तो एक बड़ा अपकमिंग मूव जो आने वाला है उसका ध्यान रख लेना। अब अपडेट्स के बारे में बात करें तो बीटीसी की जो एड्रेसेस है जो कि अभी लॉस में चल रहे हैं भैया, उन्होंने एक नया हाई लगा दिया है। अट्ठारह हजार जैसे ही bitcoin की प्राइस के आसपास आई थी। bitcoin के जो एड्रेसेस है जो कि अभी लॉस में चल रहे हैं, जिन्होंने हाई प्राइस पर बाय किया था, वो तो लगातार संख्या में बढ़ते ही जा रहे हैं। तो ये एक देखने वाली बात है कि ना सिर्फ आपका पोर्टफोलियो डाउन हो रहा है बल्कि काफी लोगों का अभी पोर्टफोलियो खतरनाक तरीके से ही डाउन हमें देखने को मिल रहा है। इसके अलावा नेक्स्ट अपडेट रशिया से आई है, पॉजिटिव अपडेट बोल सकते हैं, और रशिया की इकोनॉमी इससे काफी बेहतर हो सकती है कि Bank of Russia ready to legalise crypto mining if miner sell minted coin abroad. यानी कि जो रशिया के माइनर्स है, अगर वो रशिया में बैठकर माइनिंग करते हैं, वहां पर कॉइन मिंट करते हैं, तो अगर वो उन कॉइन्स को, मान लीजिए bitcoin को अगर वो अब्रोड में सेल करते हैं, जैसे आ, बाकी कंट्रियों में, अमेरिका में, इंडिया में या फिर और दूसरी कंट्रियों में, तो क्या होगा कि जो बैंक ऑफ रशिया है उसको लीगलाइज करने को तैयार होगी और अल्टीमेटली रशिया को इससे फायदा मिलने वाला है क्योंकि बाहर का पैसा रशिया को मिलेगा, ठीक है। तो रशिया की इकोनॉमी के लिए ये अच्छी बात है और इसलिए ही तो बैंक ऑफ रशिया इसको जो क्रिप्टो माइनिंग है उसको लीगलाइज करने के लिए तैयार है। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो ये है कि ब्रिटिश आर्मी के जो सोशल मीडिया हैंडल्स है उनको हैक कर लिया गया था क्रिप्टो के स्कैमर्स के द्वारा, और वहां पर कुछ cryptocurrency वगैरह की, एनएफटी वगैरह की एड चलाई जा रही थी, देख सकते हो आप इस तरीके से। तो ये एक तगड़ी बात है कि भैया जो ब्रिटिश आर्मी का सोशल मीडिया हैंडल है, ट्विटर है, वो ही हैक कर लिया गया जो क्रिप्टो के स्कैमर्स है उनके द्वारा। और यहां पर आप देख सकते हो, और ना सिर्फ यहां पर उन्होंने जो ट्विटर हैंडल है उसको हैक करा बल्कि यूट्यूब को भी उन्होंने हैक कर दिया था, यहां पर आप देख सकते हो। और ये एलॉन मस्क वाले आपको वीडियोस देखने को मिले ना लाइव वगैरह, तो जो बिगनर्स है उनको कह रहा हूं, बाकी हमारे प्रो व्यूअर्स को तो पता ही है कि ये सब स्कैम चलता रहता है, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो यहां पर कार्डानो से जुड़ी हुई है। कार्डानो का जो अपकमिंग हार्ड फोर्क है, देखो कार्डानो का जो एक हार्ड फोर्क हुआ था 2021 में सितंबर में, एलांजो हार्ड फोर्क, उसके बाद से ही कार्डानो की हालत बुरी होना शुरू हो गई थी, यानी कि कार्डानो की प्राइस में गिरावट ही उस हार्ड फोर्क के आने के बाद में हुई थी। लेकिन अभी जितने भी ट्रेड पंडित हैं उनका यह मानना है कि ये जो कार्डानो का वसिल अपग्रेड आने वाला है, ये जो अपकमिंग हार्ड फोर्क है वो थोड़ा सा कार्डानो को राहत दे सकता है या फिर थोड़ा कार्डानो में वॉल्यूम बढ़ा सकता है। और अगर आप डेवलपमेंट के लिहाज से देखोगे तो कार्डानो की जो टीम है काफी अच्छे तरीके से कार्डानो के ऊपर काम कर रही है। तो एक अपडेट आई है कि we are happy to report that today at इतना इतना टाइम है, इस पर उन्होंने जो ये हार्ड फोर्क है उसकी टेस्टिंग कर ली है और सक्सेसफुली उन्होंने टेस्ट नेट के अंदर इसको टेस्ट कर लिया है। अब आगे आने वाले कुछ हफ्तों के अंदर जो इनका मेन नेट है यानी कि पब्लिक के लिए जो है वो आ जाएगा, तो ये एक पॉजिटिव बात रहेगी कार्डानो के लिए, कार्डानो कम्युनिटी के लिए। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो ये इथीरियम के होल्डर्स के लिए अच्छी बात है कि इथीरियम की जो एवरेज गैस फीस है वो लगातार घटती जा रही है। 2020 से अब तक इसकी जो फीस है वो काफी कम हो चुकी है। यहां पर आप देख सकते हो लगभग 1.57 डॉलर के आसपास ये जो फीस है, गैस फीस जो है वो डाउन हो चुकी है। और जिनको नहीं पता है उनको बता दूं कि इथीरियम की जो अभी मेन प्रॉब्लम्स है ना, जिसकी वजह से जो नए नए अभी कॉइन सारे जो कि अपने आप को इथीरियम किलर बोल रहे हैं, वो ये है कि इथीरियम की एक तो गैस फीस आई है, दूसरी जो इथीरियम है वो थोड़ा ढीला है, मतलब ट्रांजेक्शन में ये थोड़ा सा देर लगाता है। तो इथीरियम का जो एक मेन प्रॉब्लम था वो था गैस फीस, ये लगातार कम होती जा रही है, जो कि इसके लिए इथीरियम के लिए अच्छी बात है। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो आप और हम तो अपना रोना रो रहे हैं कि भैया हमारा पोर्टफोलियो डाउन हो रहा है, हमारे bitcoin लॉस में चले गए, मेरा इतने का लॉस हो गया। टेस्ला जो है अभी उन्होंने एक रिपोर्ट दी है कि टेस्ला ने जो 1.5 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट किया था bitcoin के अंदर, अब उनको 440 मिलियन का प्रेजेंट में लॉस हो रहा है, जो कि हमें बता रहा है कि भैया देखो इन बड़ी-बड़ी कंपनियों का ये हाल चल रहा है, ये खुद ही लॉस में चल रही है। तो 440 मिलियन डॉलर अभी जो टेस्ला है वो लॉस में है bitcoin इन्वेस्टमेंट के अंदर। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो ये भी वही है। इसके अलावा एक और अपडेट है जो कि आ रही है रोमानिया से, Tax agency start checking crypto traders in Romania. तो भैया जो रोमानिया के ट्रेडर्स वगैरह है उनके ऊपर वहां की जो टैक्स अथॉरिटी है वो अपनी पकड़ डाल रही है या फिर उनके ऊपर नजर रख रही है कि भैया ज्यादा पैसा आ रहा है इधर भी लाओ, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो ये vauld से जुड़ी हुई है, काफी जाना माना क्रिप्टो प्लेटफॉर्म है, यहाँ पर काफी लोग एसआईपी भी करते हैं, लेंडिंग प्लेटफॉर्म है, बोरो भी यहाँ से आप कर सकते हो और फिएट से क्रिप्टो परचेज भी कर सकते हो। तो यहां पर इन्होंने एक अपडेट दी है कि लिक्विडिटी क्रंच के कारण ये भी विड्रॉल, डिपॉजिट और trading को पोज कर रहे हैं, जो कि अपने आप में ही एक चिंताजनक बात है कि देखो इतने बड़े-बड़े प्लेटफॉर्म्स की भी हालत टाइट चल रही है और ये जो फर्म है वो अभी लीगल एंड फाइनेंशियल एडवाइजर को हायर कर रही है फॉर पोटेंशियल रीस्ट्रक्चरिंग ऑप्शन। तो देखो भैया ये क्रिप्टो की बड़ी-बड़ी कंपनियों का क्या होता जा रहा है, एक के बाद एक कंपनियां इस तरीके से आ, मुश्किल में पड़ती जा रही है। इससे जुड़ी हुई जो भी लेटेस्ट अपडेट आएगी vauld से जुड़ी हुई मैं आपको टेलीग्राम पर अपडेट कर दूंगा। ओके, नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो ये है इंडियन क्रिप्टो एक्सचेंजेस से जुड़ी हुई। वैसे मैंने परसों के वीडियो में मेरा सेकंड चैनल एसडीबी क्रिप्टो, उसको भी सब्सक्राइब कर लेना, वहां पर मैं इवनिंग में ये सारी अपडेट्स देता रहता हूं जो कि फ्रेश अपडेट्स होती है। तो जो इंडियन क्रिप्टो एक्सचेंजेस है उनकी वॉल्यूम आपको पता ही है कि लगातार घटना शुरू हो गई है। एक जुलाई से जब से tds एप्लीकेबल हो गया है तब से ही उनकी हालत और पतली हो गई है। ना सिर्फ wazirx जो कि इंडिया का टॉप एक्सचेंज है, जो कॉइन डीसीएक्स है, इसके अलावा बिट बीएनएस है, उसकी वॉल्यूम में भी एक तगड़ी गिरावट हमें देखने को मिल रही है। अब जब वॉल्यूम नहीं आएगी, क्योंकि क्रिप्टो एक्सचेंज के लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो रिवेन्यू पार्ट होता है वो है Trading, ठीक है, trading फीस, अगर उनको trading में गिरावट देखने को मिलेगी तो भैया एक दिन ऐसा भी आ जाएगा जब उनका रेवेन्यू काफी ज्यादा घट जाएगा और फिर उसके बाद में या तो वो क्या करेंगे, अपना बोरिया बिस्तर समेट लेंगे, या फिर या तो ये करेंगे कि स्टाफ में कमी लाएंगे या फिर और दूसरे तरीके अपनाएंगे, ठीक है। और वैसे फ्यूचर ट्रेडर्स के लिए दिक्कत नहीं है, फ्यूचर ट्रेडर्स को तो trading करने पे कोई tds वगैरह नहीं देना है, ठीक है। तो ये एक बात है। अब आपके लिए इंपॉर्टेंट बात जो है वो ये है कि देखो, जिन्होंने भी 2021 में या फिर एक जुलाई से पहले वजीरेक्स में या फिर और जो बाकी इंडियन एक्सचेंजेस है उनमें अपना इन्वेस्टमेंट करा था, ठीक है, मतलब उसके थ्रू bitcoin वगैरह बाई करे थे, तो उनको पड़े रहने दो। अगर आपने इन्वेस्टमेंट करा है, ट्रेडर हो तो करना क्या है कि भैया सीधी बात नो बकवास कि छोड़ दो इन एक्सचेंजों को। बाकी जो इंटरनेशनल एक्सचेंज है, बाइनेंस है, हॉबी है, कुकोइन में दिक्कतें चल रही है तो कुकोइन को साइड में कर दो, ओके एक्स है, बाकी बहुत सारे एक्सचेंजेस है, उन पे जाओ, उन पे trading करो, उन पे कोई tds वगैरह नहीं है। और ये है कि ध्यान रखना कि किसी भी तरीके से टैक्स वगैरह के बचने के चक्कर नहीं ढूंढना है, क्योंकि सरकार बहुत हमारी शानी है। देखो मैं सीधा बोल रहा हूं, आप तो ये सोच रहे हो मैं डेक्स पे चला जाऊंगा, मैं एनोनिमस एक्सचेंज पे चला जाऊंगा, भैया ये सब चीजें सरकार कर सकती है, आपके मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी से चाहे तो वो सब कुछ डेटा निकाल सकती है। तो ये गलती मत करना कि आप टैक्स से बचने के लिए कुछ भी इलीगल एक्टिविटीज में फंस जाओ। तो बस यही अपडेट्स थी मार्केट की, और जो bitcoin की सीधी बात थी वो मैंने आपको बता दी कि मेरा ये एक कॉल रहेगा, ये मेरा है, आपके लिए तो प्रेडिक्शन है, बस इसको आपको देखना है और अपनी एनालिसिस करने के बाद में जो आपको ट्रेड लेना है वो ले सकते हो, ठीक है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आया हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना है, चैनल आप ही के काम का तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लेना है। मिलते हैं जल्दी नई अपडेट के साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।